इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक प्रॉब्लम जो की है चैप्टर स्टेटिस्टिक्स है तो आई देखते हैं प्रॉब्लम क्या है तो यहाँ पर हमें जो प्रॉब्लम गीवन है उसमें हमें कह रहा है कि एक लोकालिटी में कुछ बच्चे रहते हैं तो उन बच्चों में डेली जो हमें उनको पॉकेट अलाउंस मिलता है तो उसका डिस्टिबुशन कुछ इस टाइप से है लाइक 11 तो 13 जो रुपीज मिलते हैं डेली वो मिलते हैं 7 चिल्डरन को 13 तो 15 मिलते हैं 6 चिल्डरन को and so on पर यहाँ पर एक नमबर ऐसा है मलब एक फ्रिक्वेंसी ऐसा है जो हमें पता नहीं है जिसे मलब 19 से 21 जो यह अलाउंस मिलता है यह कितने नमबर ऑफ चिल्डरन को मिलता है यह हमें पता नहीं है यह हमें calculate करना है and हमें given है कि जितना भी इस data का mean है वो हमें already given है वो 18 के equal है तो हम यह f कैसे calculate करेंगे देखे जब हम mean की बात करते है तो mean क्या होता है किसी भी group data का mean होता है submission of fi into xi divided by submission fi यह हमारा mean होता है इसका value हमें already given है 18 के equal है तो हम इसी mean को use करके इस f को calculate करेंगे कैसे देखे हम पूरा procedure follow करेंगे mean वाला like सबसे पहले हमें क्या calculate करना होता है mean के लिए class mark तो class mark क्या होता है class mark होता है जो हमारा observation है मलब class interval है उसका upper limit प्लस उसका lower class limit divide by 2 यह हमारा class mark होता है जिसको हम xi भी बोलता है तो हमने यहाँ पे दोनो values निकाले मलब class mark निकाला 13 प्लस 11 बाई 2 मतलब 13 प्लस 11 24 बाई 2 यहने की 12 फिर 15 प्लस 13 28 डिवाइड बाई 2 14 तो हम ऐसे करके पूरे class mark calculate कर लेंगे अब हमें mean के लिए क्या चाहिए था fi into xi fi हमारा frequency हमें पता है xi हमने अभी calculate किया है तो आप इन दोनों values को multiply कीजे and देखे तो fi xi का जो column होगा उसमें 7 into 12 यानि 84 फिर as a 6 into 14 84 again 9 into 16 144 and so on आप सब का multiplication करेंगे and fi xi का table हम calculate कर लेंगे पर यहाँ पे एक value ऐसा है देखे जो हमें unknown है मतलब f तो यहाँ पे एक value ऐसा भी आएगा जो 20 f के equal आएगा क्यों क्योंकि xi हमें पता 20 है and fi हमारा f है तो यह आएगा हमें 20 f तो यहाँ पे कोई घबराने वाली बात नहीं है अब हमें दो चीच चाहिए थी mean के लिए एक submission of fi xi and दूसरा submission of fi तो देखे submission of fi क्या होगा जितनी भी हमारे पास total number of frequency है उनका addition यानि कि यह तो अगर हम इन सब को add करें तो हमें submission fi मिलेगा 44 plus f क्योंकि एक f है हमारे पास तो 44 plus f right and submission of fi xi क्या होगा जो हमारे पास पूरा values है इनका addition तो इनको आप add करेंगे तो submission fi xi मिलेगा 752 plus 20 f right इन दोनों values को आप mean का जो हमारा formula है उसमें put कीजे तो देखे mean यानिकि x bar equals to submission fi in xi divided by submission fi यह दोनों value हमें पता है बलकि mean भी हमें पता है तो values हम put करते हैं तो mean था हमारा 18 submission fi xi था 752 plus 20 f submission fi था 44 plus f हमने यहाँ पर values रखा अब इस value को 44 plus f को हम cross multiply कर देते हैं 18 से तो जब यह multiply होगा तो हमें मिलेगा 18 into 44 plus f equals to 752 plus 20 f right 18 into 44 792 18 into f 18 f तो मतलब 792 plus 18 f equals to 752 plus 20 f right तो जो हमारा numeric value है उनको हम एक side ले लेते हैं जो हमारा f की terms में value है उनको हम एक side ले लेते हैं तो यहाँ पर देखें यहाँ पर बनेगा 792 अभी 752 left hand side मा आएगा तो उधर positive था इधर negative हो जाएगा तो 792 minus 752 equals to 20 f यहाँ पर 18 18 f जो हमारा था positive था तो equals to के दूसरे side जाने पर negative हो जाएगा तो 20 f minus 18 f राइट तो 792 minus 752 equals to 40 and 20 f minus 18 f equals to 2 f राइट अब देखें इस two को हम अगर equals to के left hand side में यह दूसरी तरफ लेके जाएं तो हमारा पास f equals to होगा 40 by 2 and यह हमारा सीधा सीधा cancel हो जाएगा 20 से तो f equals to 20 यह हमारा वही frequency होगा जो हमारा missing frequency था राइट तो कितना ही सीधा देगे यहाँ पर हमें mean given था जर्णल ही हमें problem क्या होता है कि हमें सब कुछ given होता है हमारे पास और हमें mean calculate करना होता है पर कई बार examiner भी trick यूज करते हैं आपको mean दे देंगे कोई एक frequency को miss कर देंगे and आपको उस frequency को calculate करना होगा तो घबराने की ज़रत ने तरीका सेम है जैसे आप mean calculate करते हैं उस formulas में आप सारी values put कीजे आपके पास missing frequency अपने आप निकला आएगा okay guys thank you tutorialspoint.com simply easy learning